Class 10th के एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर 4 है हमारे सामने, जिसमें कह रहा है use Euclid division lemma to show that the square of any positive integer. अगर हम किसी पॉजिटिव इंटीजर का स्क्वायर करते हैं, ठीक है, तो वो किस फॉर्म में होता है, is either of the form three m और थ्री एम प्लस वन। तो वो अगर हम स्क्वायर करेंगे तो वो थ्री एम और थ्री एम प्लस वन की फॉर्म में होगा, और एम जो है हमारा वो क्या हो, कोई सम इंटीजर, ठीक है, तो एम हमारा कोई इंटीजर होगा, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें क्या करेंगे, लेट कर लेंगे कि ए कोई हमारा पॉजिटिव इंटीजर है and b equals to three, और बी क्या है, थ्री है। तो as Euclid division lemma, Euclid division lemma के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा हमारा, यूक्लिड डिवीजन लेमा क्या होता है, a equals to b q plus में आर, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा इक्वेशन क्या बनेगी, हमारी इक्वेशन क्या बनेगी, ए इक्वल्स टू बी की वैल्यू क्या है हमारी, बी की वैल्यू है हमारी थ्री लेट की है हमने, तो थ्री क्यू प्लस में आर, और आर की वैल्यू क्या होगी हमारी, वेयर आर, आर की वैल्यू क्या होती है हमारी, ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो, ठीक है, और लेस देन बी, ठीक है। तो आर की value, possible values of r, तो पॉसिबल वैल्यूज ऑफ आर क्या होंगी हमारी, पॉसिबल वैल्यूज होंगी हमारी आर की, आर सबसे पहले क्या होगा, जीरो के इक्वल होगा, ठीक है, तो जीरो, उसके बाद क्या होगा हमारा, बी से छोटा होना चाहिए, तो बी की वैल्यू है थ्री, बी से छोटा होगा तो बी की वैल्यू है थ्री, थ्री से छोटा हमारा क्या क्या होता है, वन और टू, तो पॉसिबल वैल्यूज ऑफ आर होंगी हमारी जीरो वन टू, ठीक है। व्हेन, तो उसके बाद आते हैं हम अगले स्टेप पर, when r equals to zero, अगर हमारा आर इक्वल्स टू जीरो है तो हमारा इक्वेशन क्या बनेगी, a equals to three q plus में जीरो, या फिर हम इसको ऐसे लिख सकते हैं a equals to three q, इसमें कुछ भी प्लस नहीं कर रहे हैं, जीरो, ठीक है। तो स्क्वेयरिंग बोथ साइड, दोनों साइड हमें क्या करना है, इसका स्क्वायर का बताना है कि वो इस फॉर्म में होगा, तो स्क्वायर कर देंगे दोनों साइड, ठीक है। यहाँ पर भी हमने स्क्वायर कर दिया और यहाँ पर भी स्क्वायर कर दिया, तो ये हो जाएगा हमारा ए स्क्वायर इक्वल्स टू थ्री का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर होगा हमारा नाइन, और क्यू का स्क्वायर क्यू स्क्वायर। यहाँ से हम ले लेते हैं थ्री कॉमन, ठीक है, A square as it is, इसमें से हम ले लेंगे थ्री कॉमन, तो थ्री कॉमन लेने पे इसमें आएगा थ्री बार आ गया, थ्री के टेबल में नाइन का बात था थ्री जा पर और क्यू स्क्वायर, तो ए स्क्वायर हमारा क्या हो जाएगा इक्वल्स टू थ्री, और जो हमारी ब्रैकेट के अंदर वैल्यू आई है जिसमें से हमने कॉमन निकाला उसको मान लेंगे हम के वन, ठीक है। आगे बताऊंगा ये के वन क्या है। इसी तरह हम आर की वैल्यू अगर वन होगी, ठीक है, when R equals to one. अगर हमारी आर की वैल्यू वन होगी तो हमारी इक्वेशन क्या बनेगी, a equals to three q plus में वन। इसका भी हम स्क्वायर कर देंगे दोनों साइड, तो इधर आ जाएगा ए स्क्वायर और इस साइड में थ्री क्यू प्लस वन का होल स्क्वायर, दोनों का होल स्क्वायर होगा तो इस पे होल स्क्वायर वाला ही फॉर्मूला लगा देना है, एक्स प्लस में वाई का होल स्क्वायर, ठीक है। तो फॉर्मूला लगा लेते हैं, तो a square equals three q का स्क्वायर ये होगा हमारा नाइन क्यू स्क्वायर, मतलब एक्स का स्क्वायर हो गया हमारा। उसके बाद two a two x y होता है, तो टू मल्टीप्लाई में three q plus three q multiply में वन, तो टू मल्टीप्लाई में three q six q, six q multiply में वन सिक्स क्यू ही रहेगा, ठीक है। और उसके बाद आता है हमारा वाई का स्क्वायर, तो वाई का स्क्वायर क्या होगा हमारा वन, वाई की वैल्यू वन है तो वाई का स्क्वायर भी वन ही हो जाएगा, ठीक है। तो <clears throat> इसमें से भी क्या करेंगे हम, इनमें से इनमें से हम कॉमन ले लेंगे, जो इनमें कॉमन आ रहा है थ्री कॉमन ले लेंगे, ठीक है। तो ये आएगा हमारा a square equals to three common लेंगे, थ्री अंदर क्या बचेगा हमारा, ये आएगा थ्री क्यू स्क्वायर प्लस में टू क्यू प्लस में वन, ठीक है। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, a square equals to three, जो हमारी ब्रैकेट के अंदर वैल्यू है इसे लेट कर लेते हैं के टू प्लस में वन, ठीक है। इसी तरह हमारा आर की value when r equals to two, अगर आर की वैल्यू हमारी टू है तो क्या होगा, ठीक है। ये थोड़ा ट्रिकी सा होगा, इसे ध्यान से देखना आपको। तो अगर आर की वैल्यू टू है तो हमारी इक्वेशन क्या बनेगी, a square sorry a equals to में थ्री क्यू प्लस में टू, स्क्वायर करेंगे दोनों साइड में, तो यहाँ का ए स्क्वायर और यहाँ का थ्री क्यू प्लस टू का होल स्क्वायर। तो सोल्व करते हैं इसे, पहले स्क्वायर का स्क्वायर मतलब इसका जो होल स्क्वायर है उस ब्रैकेट पे उसे सोल्व करते हैं। एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाया, तो थ्री क्यू स्क्वायर क्या होगा हमारा नाइन क्यू स्क्वायर प्लस में टू एक्स वाई होता है फॉर्मूले में, तो टू मल्टीप्लाई में three q six q, six q multiply में टू ट्वेल्व क्यू, ठीक है। तो ये हो गया ट्वेल्व क्यू प्लस में टू का स्क्वायर हो गया हमारा फोर। इसको हम दोबारा एक अच्छी सी फॉर्म में लिखेंगे, किस तरह से, ध्यान से देखना आपको, ठीक है। A square equals to nine q square plus में ट्वेल्व क्यू स्क्वायर, और फोर को मैं कैसे लिख सकता हूँ, थ्री प्लस वन लिख सकता हूँ, थ्री प्लस में वन, ठीक है। मैंने ये फोर जो है इसको लिख लिया three plus one, three plus one क्या होता है हमारा फोर ही होता है, ठीक है। उसके बाद ये जो वैल्यू है हमारी इसमें से कॉमन ले लेंगे थ्री, ठीक है। तो क्या आएगा हमारा a square equals to थ्री कॉमन लेते हैं, थ्री तो थ्री क्यू स्क्वायर प्लस में ट्वेल्व टेबल, थ्री के टेबल में ट्वेल्व कब आता है, फोर जा पर फोर क्यू, यहाँ पर स्क्वायर नहीं आएगा, ठीक है, फोर क्यू प्लस में वन और बाहर है हमारा प्लस वन, ठीक है। इसमें से हमें कोई कॉमन नहीं आया, ये एज इट इज आ जाएगा, ठीक है। और ये जो ब्रैकेट के अंदर वैल्यू है इसे लेट कर लेंगे हम के थ्री, तो हमारी इक्वेशन क्या बनेगी, ए स्क्वायर इक्वल्स टू में थ्री मल्टीप्लाई में के थ्री प्लस में वन। अब आते हैं के वन, के टू और के थ्री लेट किया है वो है क्या, ठीक है। हमारा K one, K two and K three are some integers, हमारे ये क्या है, कुछ इंटीजर्स हैं, ठीक है। ऊपर से मुझे थोड़ा रब करना पड़ेगा तो आप नोट डाउन करते रहें साथ साथ में, ठीक है। तो हमारे K one, K two, K three क्या है, इंटीजर है, तो इसमें तो हमारी फॉर्म क्या बनेगी, K one, K two, K three integer है और हमारा जो एम है, हाँ, एम भी कोई इंटीजर है, ठीक है। तो K one, K two, K three की जगह हम एम लिख सकते हैं, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, square of any, square of any positive integer is in the form of three M, ठीक है। थ्री एम कैसे हुआ हमारा, यहाँ पर क्या है थ्री के वन और के वन हमारा क्या है कोई पॉजिटिव इंटीजर और एम भी हमारा कोई पॉजिटिव इंटीजर, तो ये हो गया हमारा थ्री एम और थ्री एम प्लस वन, ठीक है। ये कैसे हुआ थ्री एम प्लस वन, यहाँ पर क्या है थ्री के टू, के टू भी हमारा क्या है कोई इंटीजर और एम भी हमारा कोई इंटीजर है, तो थ्री एम प्लस में वन, या फिर यहाँ पर भी देख सकते हैं थ्री के, थ्री के थ्री, ठीक है, के थ्री भी हमारा क्या है कोई इंटीजर और एम भी कोई इंटीजर है, तो थ्री एम प्लस में वन, ठीक है। तो हमारा कोई भी स्क्वायर, किसी भी पॉजिटिव इंटीजर का स्क्वायर वो किस फॉर्म में हो सकता है, थ्री एम और थ्री एम प्लस वन में, ये हमने यहाँ पे प्रूव कर दिया है, ठीक है।